4 bedroom के साथ बनाया जाने वाला ये 50 फीट और 30 फीट पे ये साइज़ लेके बनाया जाने वाला प्लान है, जो कि 1500 स्क्वायर फीट पे काफ़ी अच्छा ये सभी की साइज़ हमने रखी है। जो कि फ्रेंड्स ये बेडरूम बेडरूम रखी है, ऐसे ही बेडरूम यहाँ पे डाइनिंग डाइनिंग हॉल काफ़ी अच्छा सा और किचन। जो कि इसकी साइज़ हमने 12 फीट और 10 फीट रखी है किचन की, बेडरूम की 12 फीट 14 फीट रखी है, 15 फीट 12 फीट रखी है। दिस साइड 30 फीट हमने ये साइज़ लिया, दिस साइड 19 फीट 12 फीट रखी है डाइनिंग की। ये डोर यहाँ पे आर्च डोर या ओपन छोड़ सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा स्पेस रखी गई है friends. Bedroom 12 feet 4 inch ये साइज हमने रखी है। दिस साइड 14 फीट, ऐसे ही बेडरूम बेडरूम 12 फीट 14 फीट पे इसी हमने बनाई है ये डोर। एंट्री हमने दिस साइड से रखी है, गेट गेट ये 5 फीट हमने साइज रखी है ये गेट की। फिर स्टेयर्स हमने अब clockwise 3 फीट 6 इंच की स्टेयर्स है, ऐसे ही 3 फीट 6 इंच ये भी साइज हमने रखी है। और टोटल 7 फीट ये साइज़ है और 3 फीट 6 इंच पे ये घूम के चला जाएगा फ्रेंड्स। ये इस टाइप से स्टेयर्स है। फिर बात करें तो यहाँ पे बात टॉयलेट, इसकी साइज 6 फीट और बाथ दोनों रखी गई है 6 फीट और 10 फीट इस टाइप से ये साइज़ है। ये डोर ऐसे ही 10 फीट और 5 फीट 8 इंच पे टॉयलेट और बाथरूम कॉमन दोनों हमने कॉमन ही रखी है, जो कि इस टाइप से दो टॉयलेट बाथरूम हमने प्रोवाइड किया है फ्रेंड्स। चार बेडरूम है इसके लिए दो टॉयलेट बाथरूम, वेंटिलेशन विंडो हमने ये सभी प्रोवाइड किया। ये सभी आपको जिस साइड पॉसिबल रहे उस साइड आप ले सकते हैं, या आप ओ टी एस प्रोवाइड करके ओपन जगह अपने ज़मीन में आप छोड़ के बना सकते हैं विंडो। यहाँ पे आप चाहे तो बेसिन रख सकते हैं, यहाँ पे आप बेसिन लगा सकते हैं फ्रेंड्स इस टाइप से। तो फ्रेंड्स इसमें हमने वॉल की जो साइज़ रखी है वो फोर इंच रखी है आउटसाइड और इनसाइड सभी वॉल, इसमें कोई भी दीवार आपको दिख रही है वो फोर इंच की ही प्रोवाइड किया गया। कॉलम्स ये इस टाइप से कॉलम्स हमने प्रोवाइड किया और ये प्लान को बनाया है इस टाइप से। ये कॉलम्स आपको दिखेगी जो कि ये बेडरूम की तरफ से रहेगी, इस टाइप से ये, ये रहेगी इस टाइप से। सेम कॉलम्स लेके आना है। टोटल देख सकते हैं जो कि 15 कॉलम्स हमने सिंपल कॉलम्स और काफ़ी अच्छा कॉलम्स रखी है जो कि काफ़ी अच्छा स्ट्रेंथ आपकी बनी रहेगी घर की। ये ten inch into twelve inch की कॉलम साइज और ट्वेल्व एम एम की सरिया जो कि छः प्रोवाइड करना है सभी कॉलम में। बिल्डिंग कॉस्ट इसमें पड़ जाएगी जो कि 18 टू 20 लाख तक आपको पड़ेगी खर्च इसमें, और काफ़ी अच्छा सा आप ये प्लान बना सकते हैं। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।